गुड मॉनिंग फ्रेंड्स मैं जमशेद सिंग कपूर लंगर सेवा में आपका स्वागत करता हूँ मैं लंगर बाट रहा था लंगर बाटे समय में मेरे मूँ पर मास्क था उस दिन मेरे बेटे की डेथ हो चुकी थी मेरा बेटा छोटा बेटा जिसका नाम रोहन सिंग कपूर था जो एल एल बी का फाइनल येर का स्टूडेंट था और एक केक की दुकान भी चलाता था उस मेरे बेटे ने अपनी प्रेमी का ने धोखा देने के कारण जहर पीकर आत्मत्या कर ली थी मेरे बेटे की मृत्तू हो चुकी थी और डेट बॉडी मिलने वाली थी पर मैं चुकी डेट बॉडी मिलने में टाइम था तो उस समय अपनी लंगर सिवा में कर रहा था और वो लंगर सिवा के बाद में डेट बॉडी लेके उसका फिंडल करने मुला था मूपर मास्क बंदा हुआ था ऐसे दुखी माहूल में मैं रो भी रहा था और लंगर बाट भी रहा था तो जो मेरे रूटीन में लंगर खाने वाले लोग हैं उन्होंने मुझसे पूछा कि आपके आँखों से आशों क्यों गिर रहे हैं आप रो क्यों नहीं तो मैंने उन्हें अपना दर्द शेयर करते हुए पुरी बात बताई वो लोगों ने खाना रोक कर मुझसे कहा कि आपने ऐसे गमगीन परिस्तिती में भी आज लंगर नहीं बाटना था तो मैंने उन्हें से कहा कि जिस दिन मेरे बेटे ने आत्मत तैकी थी उस दिन वो मैं लंगर लेकर निकल रहा था तो उसने मुझे कहा कि पापा जी मुझे आपसे अपना भविश्य कुछना है और साथ में उसने ये भी कहा कि मैं आपको आपकी फीज दूँगा क्योंकि दो बजे लंगर बना कर मैं धाई पौने थीन बजे निकलने लगता हूं तो मैं बैट गया चुकि मेरे पास में दस मिनिट का समय था और उसको उसकी कुंड़ी के साब से जो बताना था बताया साउधानी क्योंकि उसका समय खराब चल रहा था तो साउधानी क्या वरत नहीं ये भी सब बताया तो बात में फिर मैंने उसको एक लाइन जोड़ के बुला कि अगर पैसे की कोई भी जरुरत हो तो मुझे फोन कर लेना मैं तुम को पैसे तो दे दूँगा और भी कोई चिंता हो तो और भी मुझे से बता देना मेरे पैटे ने उसके बाद में हम लोगों ने थोड़ा सा बाचित की और उसने फिर आखरी में एक लाइन बोली कि आप लंगर बाटने जा रहे हो मेरी मृत्तु अगर हो गई तो भी आप लंगर बाटना छोड़ना नहीं तो मैंने उसको कहा कि तुम्हारी उमर अभी बावी साल है तुमको बहुत कुछ देखना है मृत्तु मेरी होगी अगर मेरी मृत्तु होगी तो उस दिन भी तुम लंगर बाटना उसने हाथ मिलाते हुए कहा हाँ पापाजी अगर आपकी मॱ्त तो होगी तो मैं उस दिन ते लंगर बाटूंगा और आपका पुरी लंगर सिवा मैं करूंगा आगे पर मेरी म॰त होगी तो आप भी मैंने ऐसे हेल Дी तरीके से भारी मंद से उससे हाथ मिलाते पे प्रमिस किया और रात को उसने जहर खाया तो दूसरे दिन मैंने उसकी उस बात को याद रखा उससे किये गए वो प्रॉमिस को याद रखा और मैंने लंगर बाटना जारी रखा यह बात सुनने के बात में सब ही लोग गमगीन हो गए और वो लोग जो रास्ते पर कजरा बिनते हैं जिनके बच्चों लिए उनको छोड़के चले गया है या बाकी सब वो लोग जिनके पीट पर मैं हाथ रखता था और कहता था चिनता के कोई बात नहीं सब ठीक होगा उन सब ही ने मेरे पीट पर हाथ रखा और मुझे कहा कि गुरु जी जिन्ता के कोई बात नहीं है सब ठीक होगा और मैंने भारी मन से उनसे विदाली धन्यवाद